अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले साथी बेल आइकोन दबाना बिल्कुल न भूले ताकि सारे नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचते रहें आज मैं आपके लिए एक नए किसम के प्रॉडट का रिव्यू करने वाली हूँ जो कि है लाशील का फिसिको मैट संस्क्रीन जेल नो यह मैंने नाइका से पुर्चेस करा था बिकाज मुझे एक संस्क्रील जेल की रिकॉर्मेंट थी इसकेंडली विकाज मेरी स्किन बहुत जादा वैली है तो मुझे संस्क्रीन या कोई भी क्रीम पर्चेस करने के पहले देखना पड़ता है कि वह मैट फिरिष देता है कि नहीं नाइक इस तोटली अ मैट संस्क्रीन जेल बेसिकली यह 50 ग्रैम्स है इसकी प्रोड़क्ट कॉंडिटी और यह मुझे मिला है 600 रुपीज में तो चलिए अब हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और इसका रिव्यू करते हैं जहां में हम बात करेंगें इसे कैसे यूज करना है इसके अंदर इंग्रेजिंस क्या-क्या हैं और इसके बेनेफिट्स क्या-क्या है तो चलिए वीडियो शिरू करते हैं तो गईजी कुछ इस तरीके से ट्यूब में आता है वित अ कैप जो की स्टार्टिंग में आपको दिख जाएगा ऊपर में कैप है और यह बहुत 50 ग्रैम्स कॉंडिटी है तो थोड़ी सी प्र यह बेनेफिशल है हलांकि इसके ओपर लिखा है कि यह is suitable for all skin types है बट आइ तिंक यह ओली से लेकर के normal skin तक के लिए कि इस इस लाइक बेस्ट सुटेड नौ पीछे में आपको सारे details जाएंगे जिसमें आपको ingredients में जाएगा इसे कैसे use करना है वो दिखाएदेगा इसे कैसे a cream this is a medicated gel you can say as a medicine आप अपने face के लिए as a tonic इसे use कर सकते हैं Denmark pharmaceuticals इसे promote करता है और यह इसको you know marketing करता है इसकी तो इसके सबसे खास बात यह है कि यह chemical filters से free है तो जिनकी skin sensitive है मैं बार बार इस बात पर stress दे रही है because chemical जब उसमें रहते है chemical filters रहते है उससे भी problem यह होती है कि जिनकी sensitive skin है वो उसको ले नहीं पाती और skin जादा बे ब्रेक आट होने लगते हैं दूसरी सबसे important बात है कि इस तो देखे इस तरीके से आपको थोरे से cream लेकर के इसे अपने skin पे apply करना है most importantly apply तब करना है जब आपको कई बाहर निकलना है उस निकलने के 20-25 मिनट पहले आपको इसे लगा लेना होगा because इसको absorb करने में time लगता है वक्त लगता है तो आपको इसको 20 मिनट पहले apply कर लेना ताकि अच्छे से आपकी skin में protective layer form कर ले दूसरी चीज इस पे PA triple plus है which means यह आपकी skin को UV rays से you know shield करेगा इसकी वजह से जो dark spots है या premature aging होती है या skin में tanning होने लगती है उस चीज से आपको यह benefit दिलाएगा तो इसको इसकी जो longevity है ना वो basically 8 घंटों तक ही है जैसा की claim कर रहा है but on usage में आपको बता दू कि 6 गंटे तक यह बहुत अच्छे से काम करता है 6 गंटे तक आपकी skin किसी भी UV rays से protected रहती है plus यह water resistant भी है तो water resistant होने के कारण से वसीने भी आएंगे उसके बाद भी यह आपकी skin पे properly work करेगा also किसी भी तरीके के जो sunburns होते है या redness skin पे हो जाती ह दूब के जाएसे उससे भी अब आचाता है ना कई बाहर मैंने ऐसे कई सारी creams यूज की है जहां पर skin pick white cast होने लगता है आप जब लगाएंगे तो skin pick थोरे से वैसा वैसी formulation वाली creams होती है जहां पर white cast आने लगता है बट इसकी सबसे खास पत है कोई white cast नहीं आता है आप दे अची या केकी या heavily लगेगा आपकी skin के ऊपर इसमें zinc oxide है जो आपकी skin के लिए बहुत बहुत साधा beneficial होता है तो basically zinc oxide क्या करता है आपकी skin में कोई भी eruptions या irritations होता है ना उसके उससे आपकी skin को बचाता है तो sensitive जिनकी skin है उनके लिए मैं इसलिए बता रहे हो कि यह बहुत बेनेफिशल है पट थोड़ा से वक्त लगता है अब्सॉप करने में तो आपको patiently wait करना पड़ेगा इसलिए 20 मिनट पहले लगाए लगाने के लिए आपने क्या करना है डॉट्स बनाने है face पे इसके और उसको अब्सॉप कराना है skin पे properly massage करके आपको अब्सॉप कराना है 20 मिनट का टाइम में generally कोई भी आप sunscreen लगाते है तो 20 मिनट पहले ही लगा ले ताकि आपकी skin में तब तक वो absorb कर जाए एक चीज मैंने इसमें और भी notice करी है कि यह आपकी skin को एक shade lighter कर देता है I don't know इसमें कोई foundation वाला कोई product मुझे देख नहीं रहा इसके अंदर बट यह तो आप उस जगे पर compromise कर सकते हैं आप उस जगे पर compromise कर सकते हैं आप उतना payment करेंगे हैं और आपकी skin बहुत साथा pimples अगरा रहा है तो आपकी skin को बहुत ज़रूरी होता है SXC product की plus matte है तो matte होने की वजए से oily skin to normal skin के लिए बेस्ट है although company claim करते है कि suitable for all skin types but मैंने use करा तो मुझे लगा कि this is good for oily to normal skin और आप इसे daily use कर सकते हैं dermatologically tested है तो आपकी skin पे कहीं से भी कोई reaction नहीं होगा यहाँ पर मैं एक चीज और mention करना चाहूंगी कि इसकी smell शायद बहुतों को बसंद नहीं आएगी मेरी nose थोड़ी सी sensitive है यहाँ पर smell को लेकर के तो मुझे थोड़ी सी irritation होती है थोड़ी सी awful smell है जब आप skin के जो भी cure करते हैं तो उस case में आपको उसकी smell पे कई भार ध्यान नहीं जाता है जब आपकी वह skin के लिए अच्छा हो तो खास करके ध्यान नहीं जाता है तो guys इसका link मैं description box में डाल दोंगी जो भी मैंने बात करी इसके बारे में अगर इसके लावा आपको कोई भी confusion है इस product के बारे में तो आप मुझे ज़रू comment section में बताएं चुपकी मैं use कर रही हूँ तो मैं आपको बहुत अच्छे से बता पाऊंगी इसमें कोई भी चीज आपको जो missing हो तो आप लीज मुझे with your beautiful comments and compliments and if you want me to review a product of your joys do mention that in the comment section below I will definitely get back to you as soon as possible तो guys आज के लिए इतना ही और बहुत चल्दी मैं अपना अगला वीडियो भी अप्लोड करूंगी तब तक के लिए hope you have a great day goodbye